सो, अगर लिखते वक्त आपका बच्चा हाथ दर्द का कंप्लेन करता है वो नीटली नहीं लिखता या लाइन में नहीं लिखता तो इन प्रॉब्लम्स को कैसे टैकल करें आज इस वीडियो में देखेंगे। Hello everyone welcome to Splendid Moms कैसे हैं आप सब? बच्चे जब किंडरगार्टन में होते हैं तभी राइट टाइम है बच्चों के handwriting पे वर्क करने के लिए। क्लास वन क्लास टू में बहुत कुछ नया सीखना होता है तो वहाँ पे अटेंशन डिवाइड हो जाता है। सो इट्स बेटर कि अगर बच्चे आपके किंडरगार्टन में तो अभी आप उनकी handwriting पे ध्यान दें और उसको करेक्ट करें। सो, अगर बच्चों की फिंगर्स पेन हो रही है वो ज़्यादा नहीं लिख पा रहे हैं थक जा रहे हैं तो उसके लिए क्या करना है? इन माई एक्सपीरियंस मैंने ऑब्जर्व किया कि बच्चे जो क्राफ्ट अच्छा करते हैं ना वो handwriting में भी अच्छा होते हैं वो बहुत ज़्यादा लिख पाते हैं उनका हाथ दर्द नहीं करता। क्राफ्ट से मेरा मतलब है पेपर फोल्ड करना इस तरह से क्रीज देना using their fingers then using scissors scissor skills सुनने में फैंसी लगता है but it is really really effective to give strength to their small fingers. So बच्चों को क्राफ्ट और सीजर स्किल्स दोनों के लिए एनकरेज करें, उनको एक्टिविटीज़ दें इससे रिलेटेड और उनकी फिंगर स्ट्रेंथ को इम्प्रूव करें सो दैट वो ज़्यादा लिख पाए और उनका हाथ दर्द ना हो। Now going to next activity एक और प्रॉब्लम और इश्यू आता है बच्चों को व्हेन दे आर राइटिंग वो विद इन लाइन लिख नहीं पाते या फिर लेटर फॉर्मेशन उनकी करेक्ट नहीं होती। In that case there is no second thought आप दोबारा से ट्रेसिंग करवाए। ट्रेसिंग में आपने देखा होगा they will draw a line from dot to dot it will improve their eye hand coordination बस वो डॉट्स देखेंगे और लाइन ड्रॉ करेंगे on these dots this will help them to control their pencil and write within the line line के बाहर लाइन के अंदर नहीं। देखिए डिफरेंट डिफरेंट लाइंस जो ट्रेसिंग की होती है ना, ये बच्चे को हेल्प करती है to be on the line to control the pencil and write within the line so tracing आप दोबारा करवा सकते हैं। नो वरीज अगर बच्चा एल के जी यू के जी में आ गया है इट्स नॉट दैट कि हम सिर्फ नर्सरी में ट्रेसिंग करवाएंगे, नहीं, आप किंडरगार्टन में बच्चे हैं तो ट्रेसिंग दोबारा स्टार्ट करवा सकते हैं to improve their handwriting. Next very important activity जिसको हम बहुत हल्का लेते हैं, जो बच्चे बहुत पसंद करते हैं और जिसके फायदे भी बहुत हैं, वो है कलरिंग। आपने सुना होगा कलरिंग बहुत हेल्प करती है बच्चे को पेंसिल होल्ड करने में, पेंसिल होल्ड करना सीखने में, कंटिन्यूस लिखने में, राइट। सो कलरिंग एक बहुत अंडर एस्टिमेटेड एक्टिविटी है I would say. So colouring बहुत ज़्यादा से ज़्यादा करवाए। ऐसा नहीं कि स्कूल में एक बुक होगी बच्चा वीकली एक या दो पिक्चर कलर करेगा, नहीं, घर पे आप एक बुक रखें अपने पास। सी इंटरेस्टिंग होता है बच्चों के लिए कलरिंग, राइट। और कलरिंग से बहुत बहुत ज़्यादा फायदे होते हैं। और कलरिंग एक्टिविटी को ज़्यादा हमें कॉम्प्लिकेटेड भी नहीं बनाएं, सिंपल पिक्चर्स वाली किताब इस तरह की लीजिए जहां पर बस बच्चे देखेंगे और कलर करेंगे।
तो इस तरह की बुक एक अपने पास ज़रूर रखें फॉर कलरिंग एक्टिविटी। और आप क्या कर सकते हैं, बच्चा जो सीख रहा है उसके रिलेटेड कलरिंग बुक आप ले सकते हैं। जैसे कि अगर बच्चा animals, fishes and sea animals के बारे में सीख रहा है, you can buy book like this. Flower के लिए तो फ्लावर बुक। तो इस तरह से टॉपिक रिलेटेड कलर बुक्स भी आती है मार्केट में। इन सारी बुक्स का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप चेक करें। सो, ये सेट ऑफ ट्वेल्व बुक्स है for each and every topic. I would say colouring the best activity जिसके बहुत सारे फायदे हैं। handwriting के most of the problems colouring में सॉल्व हो जाते हैं और डेली राइटिंग प्रैक्टिस आपको करवानी है इन देयर नोटबुक। सो इन तीनों एक्टिविटीज़ को, craft and scissor, colouring and tracing, इन सभी को अपने बच्चे के शेड्यूल में डेफिनेटली इंक्लूड करें और आप उनकी handwriting में इम्प्रूवमेंट देखेंगे। साथ ही आपको राइटिंग प्रैक्टिस भी करवानी होगी। अगर बच्चे की लेटर फॉर्मेशन में प्रॉब्लम है देन लेटर्स प्रैक्टिस करवाइए। ट्रेसिंग के साथ ही जो बुक्स अवेलेबल होती हैं इस तरह की, ये आप यूज़ कर सकते हैं। और अगर हिंदी में प्रॉब्लम है तो हिंदी की ट्रेसिंग बुक लीजिए। तो अभी किंडरगार्टन में एम्पल टाइम होता है, यहाँ पर handwriting पे फोकस आप करिए अपने बच्चे की, सो that वो क्लास वन से क्लास टू से वहाँ पे तो कर्सिव भी सिखाते हैं तो ज़्यादा बर्डन हो जाएगा, राइट। सो अभी आप वर्क करिए बच्चों की handwriting पर। सो ये थे three possible options and best options to start with, so that आप अपने बच्चे की handwriting इंप्रूव करें। ये था आज का वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा। हेल्पफुल लगा तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। Happy parenting from Splendid Moms.
Happy parenting from Splendid Moms. Give us a thumbs up if you like the video, subscribe to our channel and hit the bell icon to get the notifications of our latest videos.